नमस्कार आज हम आईसमान कार्ड वाइट कार्ड से कैसे बनाते हैं यह सिखेंगे तो आज वाइट कार्ड लेते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास यह एक आधार कार्ड है अभी यह आधार कार्ड नंबर में डालूंगा नॉर्मल यह आधार नमबर में डाल रहा हूँ इस देख सकते हैं यह आधार नमबर में डाल रहा हूँ वी आधार नमबर सर्च किया मैंने नो वेनिफिसरी आ रहा है यह सर्च करने बाद नो वेनिफिसरी आ रहा है लेगिन अभी यही मैं वाइट कार्ड में डालूंगा वाइट कार्ड में वाइट कार्ड के लिए आपको क्या करना पड़े है वाइट कार्ड सिलेक करके फैमिली आईडी करना पड़ेगा फैमली आडी और जिनका भी वाइट रासन काड़ है उन लोग को रासन ओफिस में जाना है और 12 डिजिट का नमबर लाना है रासन काड़ का 12 डिजिट का रासन काड़ लेके आना है 12 डिजित रासन कार लाना है और इस तरह से यह देखिए यहाँ पर उनका 12 डिजित का रासन कार नमबर लिखा है यह देखिए अब यही 12 डिजिट का राशन काड नंबर आप डालो दे जो आपको पहले वाला अधार काड दिखा दे रहा हूँ लेखिए यह नाम दिख गया आपको असोग जी का यह नहीं आया था लेकिन अभी मैं यही राशन काड का 12 डिजिट नंबर डालने जा रहा हूँ यह देखिए 12 डिजिट वाइड काड वालों का नंबर डाला मैंने फैमली आइडी नंबर यह असोग जी का पूरा नाम आ गया उनके घर में 2 जन है उनके साथ आ गया अभी इनका KYC भी हम कर सकते हैं अभी मेरे पास असोग जी आया है असोग जी का हम KYC करेंगे तो इस तरह से आप आइसमान काड वाईक काड वालों का बना सकते हैं और वीडियो ज्यादा ज्यादा लोगों कर पहुँचा है वाकर रिखले हो कुझे नहीं चारे लुंजाझार रजए में सालीक आरा में चारे